Microsoft Word के इस tutorial में हम लोग सीख रहे होंगे font group को। तो चलिए शुरू करते हैं। तो इसके लिए हम लोग इक्वल के साथ रैंड का कमांड यूज़ करेंगे और यहाँ पे कुछ पैराग्राफ को हमने इंसर्ट करने वाले हैं। तो हमने इसी पैराग्राफ के माध्यम से हम लोग यहाँ पे font के कमांड को सीख रहे होंगे या कहें तो ऑप्शन को सीख रहे होंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। तो इसमें सबसे पहला ऑप्शन है font का, राइट। तो font का ऑप्शन को यूज़ करने के लिए यहाँ पे आप यहाँ पे कुछ डिस्क्रिप्शन देख सकते हैं। इसमें लिखा हुआ है pick a new font for your text, यानी कि इसका कहने का मतलब है कि आप यहाँ से पिक कर सकते हैं अपने टेक्स्ट के लिए new font. तो सबसे पहले उसके लिए हमने यहाँ पे एक पैराग्राफ को इंसर्ट कर लिया है, यानी कि आपको जितना एरिया में वो नए font का जरूरत है उतना एरिया को आप सेलेक्ट करेंगे। सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे जाएँगे और यहाँ से आपको जो सा भी font आपके सिस्टम के लिए सुटेबल है, यानी कि जो सा भी font आपके डॉक्यूमेंट के लिए सुटेबल है, वो font को आप यहाँ से सेलेक्ट कर लेंगे। तो मान लीजिए कि मेरे को ये अच्छा लग रहा तो हमने वहां पे उसको क्लिक कर दिया उस पर जाके, तो वो font मेरा यहाँ पे इंसर्ट हो गया। अगर मान लीजिए कि आपको हिंदी लिखना होगा तो हिंदी लिखने के लिए सबसे पहले आपको यहाँ से font को हिंदी को सिलेक्ट करना होगा। तो हमने यहाँ पे कर्सर को रख दिया था और उसके बाद हमने हिंदी के font को सिलेक्ट कर लिया। उसके बाद अब यहाँ पे चाहे तो हम हिंदी लिख सकते हैं। अच्छा, कितने लोग का ये भी डाउट रहता है कि अगर मान लीजिए कि हम इंग्लिश वाले font को यहाँ से क्लिक करने के बाद अगर इसको हम हिंदी कर दें तो ये font हिंदी में आ जाएगा। तो ये हिंदी में तो आ जाएगा, लेकिन इसका कोई मतलब नहीं होगा, इसका एक्चुअल कोई मीनिंग नहीं निकलेगा। अगर आप यहाँ से हिंदी टू इंग्लिश डायरेक्टली करेंगे तो इसका कोई मीनिंग नहीं निकलने वाला है। अगले इसमें मूव करते हैं कि अगर आपको शॉर्टकट की से माध्यम से आपको font को चेंज करना है तो सबसे पहले सिलेक्ट करेंगे, उसके बाद अपने कीबोर्ड से कंट्रोल शिफ्ट और एफ बटन जैसे ही प्रेस करेंगे तो यहाँ पे font फैमिली खुलेगा और इसमें आपको देखने के लिए मिलेगा सबसे ऊपर font का ऑप्शन। इसमें से आपको जो सा भी font आपको यूज करना है वो font यहाँ से आप क्या करेंगे, सेलेक्ट कर लेंगे। यहाँ से मान लीजिए कि हम यहाँ पर ये वाला font सिलेक्ट कर रहे हैं। सिलेक्ट करने के बाद कुछ इस तरीके से मेरा font दिखने वाला है और यहाँ पे जैसे ही ओके करेंगे आप देख पाएंगे कि वो font यहाँ पे आ चुका है। तो आशा करते हैं कि font ऑप्शन आपका क्लियर हो चुका होगा। अब बात करते हैं अगले ऑप्शन की ओर, जिसमें हम लोग सीख रहे होंगे Bold करने के लिए। तो Bold करने के लिए किसी भी टेक्स्ट को सबसे पहले उस टेक्स्ट को सिलेक्ट करेंगे जितना एरिया को आपको Bold करना है। तो मान लीजिए कि मेरे को एक पूरा पैराग्राफ को Bold करना है तो सबसे पहले हमने पूरे पैराग्राफ को सिलेक्ट किया, उसके बाद कंट्रोल बी कर सकते हैं अपने कीबोर्ड से, या यहाँ पे मैनुअली क्लिक कर सकते हैं। तो जैसे ही हमने यहाँ पे मैनुअली क्लिक किया, देख सकते हैं यहाँ पे ये टेक्स्ट Bold में हो गया, यानी कि हल्का सा मोटा दिख रहा है और थोड़ा सा बोल्डनेस इसमें आ गया, मोटापन आ गया, तो ये इसको हम लोग Bold बोलते हैं। या अपने कीबोर्ड से करेंगे तो कंट्रोल बी जैसे ही क्लिक करेंगे तो ये आपका Bold हो जाएगा। तो आप दोनों तरीके से Bold का यूज कर सकते हैं।
अब बात करते हैं अगले ऑप्शन को, जिसमें आप सीख रहे होंगे Italic करने के लिए। तो Italic करने के लिए सबसे पहले भी यहाँ पे भी आपको टेक्स्ट को सिलेक्ट करना होगा। बाय डिफॉल्ट किसी भी ऑप्शन को आपको यूज करने के लिए आपको सबसे पहले डॉक्यूमेंट को सिलेक्ट करना होगा, जिस डॉक्यूमेंट पे अप्लाई करना होगा, उसके बाद आपका यहाँ पे इसका यूज कर सकते हैं। तो मान लीजिए कि मैंने कोई ये टेक्स्ट लिखा हुआ है, इसको थोड़ा सा Italic करना है, थोड़ा सा तिरछापन लाना है इसमें। तो जैसे हम यहाँ पे क्लिक कर रहे हैं तो देख सकते हैं कि ये वर्ड हल्का सा झुका हुआ है, एक तरफ से आ रहा है। चलिए मान लीजिए हम इस टेक्स्ट को सिलेक्ट करते हैं और यहाँ पे हम यहाँ पे Italic को क्लिक करते हैं, तो आप देख पा रहे हैं कि ये डॉक्यूमेंट सारा कुछ हल्का सा तिरछा हुआ झुका हुआ टेक्स्ट यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा है। तो ये काम आपका Italic का होता है।
बात
करते हैं अगले ऑप्शन की ओर, जिसमें हम लोग सीख रहे होंगे Underline करने के लिए। तो Underline करने के लिए सबसे पहले आपको टेक्स्ट को सिलेक्ट करना होता है। सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे आप क्लिक कर सकते हैं और यहाँ से आप जाने के बाद डिफरेंट डिफरेंट आपको Underline देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि यहाँ पे आपको डिफरेंट डिफरेंट Underline देखने को मिल रहा है। डबल Underline का यूज करना है आपको, यहाँ पे थोड़ा सा ये थिक Underline का यूज करना है, डॉटेड का यूज करना है, जैसा भी आपको यूज करना है, वेब टाइप का यूज करना है Underline, आपको जो सा भी पसंद आएगा वो Underline पे आप जाके क्लिक करेंगे, उस तरह का Underline आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। अच्छा, मान लीजिए कि आपको Underline का कलर चेंज करना है तो उसके लिए यहाँ पे जाएंगे और यहाँ पे आपको मिलेगा कलर का ऑप्शन, और यहाँ से आपको जो सा भी ऑप्शन आपको पसंद आता है कलर का, मान लीजिए मैं यहाँ पे येलो करता हूँ तो यहाँ पे जैसे ही मैंने येलो पे क्लिक किया, यहाँ पे आप देख सकते हैं कि Underline में सारा कलर यहाँ पे येलो आ गया। अच्छा, कंडीशन ये भी बनता है कि अगर मान लीजिए आपको Underline करना है लेकिन जहां जहां सिर्फ वर्ड लिखा है सिर्फ वहीं वहीं Underline करना है, उसके अलावा आपको कहीं और Underline नहीं करना है। जैसे मान लीजिए कि यहाँ पे वीडियो लिखा है, उसके बाद यहाँ पे स्पेस दिया हुआ है, तो इस स्पेस के स्थान पे आपको Underline नहीं करना है। तो उसके लिए आपको क्या करना होगा, सबसे पहले यहाँ पे सिलेक्ट करेंगे और सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पे जाएंगे और यहाँ पे जाने के बाद मोर में जाएंगे। मोर में जाने के बाद यहाँ पे Underline का ऑप्शन खुलेगा और यहाँ पे आप देखेंगे तो एक ऑप्शन सबसे ऊपर में दिखेगा वर्ड ओनली। वर्ड ओनली का मतलब होता है कि सिर्फ वर्ड के वर्ड के नीचे ही Underline होगा और जहां पे स्पेस हम लोग देंगे वहां पे Underline नहीं होगा। जैसे हम यहाँ पे क्लिक करते हैं तो आप यहाँ पे देख पाएंगे, इसको हम थोड़ा जूम करके दिखाते हैं, उसके बाद हम ओके कर रहे हैं और यहाँ पे देखिए आप जूम करके मैं आपको दिखा रहा हूँ, यहाँ पे देख सकते हैं कि यहाँ पे वीडियो के बाद प्रोवाइड लिखा हुआ है, यहाँ इसके और इसके बीच में Underline यहाँ पे नहीं है, यहाँ पे Underline नहीं है, जहां जहां सिर्फ वर्ड लिखा है वहां वहां Underline है, जहां जहां स्पेस लगाया हुआ है वहां Underline नहीं दिख रहा है। चलिए मैं इसको थोड़ा सा स्पेस को बढ़ा देता हूं ताकि आपको क्लियरिटी हो जाए। जैसे देखिए मेरे को स्पेस को यहाँ पे जैसे ही बढ़ा रहे हैं, जितना एरिया में स्पेस सिर्फ दिया हुआ है उतना एरिया में Underline नहीं है, जितना में सिर्फ उसके नीचे वर्ड लिखा हुआ है उतना ही में Underline है। तो ये आपका वर्ड ओनली का कमाल होता है कि जहां पे सिर्फ टेक्स्ट है उतना ही में आपको Underline देना है, तो इसके लिए आपको वर्ड ओनली का यूज करेंगे। और यहाँ पे आप देख पा रहे हैं कि वर्ड ओनली का यूज करके आप यहाँ पे Underline वहीं सिर्फ वर्ड के नीचे ही है। इसको थोड़ा सा कलर को हम चेंज करते हैं ताकि आपको क्लियरिटी दिखे, इसको हम थोड़ा रेड कर देते हैं।
रेड करने से क्या होगा कि आपको क्लियर दिखेगा। चलिए इसको जूम कर देते हैं थोड़ा सा। अब आप देख पा रहे हैं कि यहाँ पे आपको दिख पा रहा होगा कि सारा Underline के बीच में गैप है, सिर्फ वर्ड के नीचे ही Underline यहाँ पे आपको दिख रहा होगा। अगर आपको Underline नहीं करना है तो आप यहाँ से नन कर सकते हैं, ये Underline हट जाएगा। लेकिन उससे पहले आपको टेक्स्ट को सिलेक्ट करना होगा, एरिया को डिफाइन करना होगा कि कौन सा एरिया में आप Underline को आप नहीं रखना चाह रहे हैं। तो मान लीजिए कि नन पे जैसे ही क्लिक किए सारा Underline हट गया। बात करते हैं अगले ऑप्शन की ओर, जिसमें हम लोग सीख रहे होंगे स्ट्राइक थ्रू। इसका यूज क्या होता है, किसी भी टेक्स्ट को अगर कट करना है, अगर क्रॉस दिखाना है, बीच से कट कर देना है, तो इसका यूज करते हैं। तो चलिए सबसे पहले हम यहाँ टेक्स्ट को सिलेक्ट कर रहे हैं। सेलेक्ट करने के बाद अगर इसको हमको काटना है, काटे हुए दिखाना है, कटा हुआ, तो इसको कुछ इस तरीके से क्लिक कर देंगे तो ये आपका यहाँ पे कटा हुआ दिखने वाला है। यानी कि यहाँ इसको आप गलत ठहराने के लिए यूज कर सकते हैं। मान लीजिए कि मेरे डॉक्यूमेंट में इतना वर्ड, ये मान लीजिए कि इतना वर्ड हमको नहीं लिखना था और आपने गलती से लिख दिया, चाहे इतना की जगह कुछ और लिखना था, तो उस कंडीशन में आप आपके सीनियर कोई चेक कर रहे होंगे आपका डॉक्यूमेंट, तो उस तरीके से ये लगा देंगे। और लगाने का मतलब होता है कि ये चीज गलत है। इस तरीके से आप यहाँ पे यूज कर सकते हैं स्ट्राइक थ्रू का।